Hello Everyone, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के सेशन में हम ctet science pedagogy को यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे और आज है हमारा डे थ्री, जिसके अंदर मैं आप लोगों के साथ एक बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है एनसीएफ 2005। अब आप कहेंगे कि एनसीएफ 2005 तो आपका सीडीपी यानी कि बाल विकास का टॉपिक है, बट यहाँ पर जब आप सब्जेक्ट की पैडागॉजी करते हो, चाहे आप साइंस के पैडागॉजी करो, चाहे आप मैथ्स के पैडागॉजी करो, चाहे आप सोशल साइंस के पैडागॉजी करो, आपको प्रीवियस ईयर पेपर में एक क्वेश्चन हर सेट में यहाँ पे सब्जेक्ट की पैडागॉजी में एनसीएफ 2005 का मिल जाएगा। आप चाहें तो किसी भी ईयर का आप प्रीवियस ईयर पेपर जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको 20 अगस्त के पेपर यानी कि जो रीसेंट पेपर आपका ctet का हुआ था उसके अंदर भी हमें इस टॉपिक का क्वेश्चन देखने को मिल गया था। तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। और जैसे कि मैंने आप लोगों से ये पॉइंट क्लियर किया था कि यहाँ पर जो साइंस में आपसे science pedagogy यहाँ पे पूछी जाती है, टोटल आपसे 10 नंबर की पूछी जाती है। और ये जो 10 नंबर है, 10 नंबर में लगभग मान के चलिए कि कुछ टॉपिक तो आपके इतने ज़्यादा फिक्स हैं कि हर साल उनसे क्वेश्चन बन के आते हैं। तो हम पहले उन टॉपिक्स को यहाँ पे कवर करेंगे, चाहे वो आपके सिलेबस में मेंशन हो या ना हो। एक चीज़ और मैं आपको कहना चाहूँगी कि ज़रूरी नहीं है कि जो आपके सिलेबस में जो बुलेट पॉइंट है वहीं से ही आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आप प्रीवियस ईयर पेपर में एनईपी यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का क्वेश्चन देख पाएंगे, चाहे आप सीडीपी में देखें, चाहे आप सब्जेक्ट पैडागॉजी में देखें। आप देख के बताइएगा कि ये टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन नहीं है। तो आप यहाँ पे सिलेबस को फॉलो ना करके प्रीवियस ईयर पेपर के टॉपिक्स को यहाँ पे फॉलो करके अपनी प्रिपरेशन जो है अच्छी खासी करेंगे। इसके अलावा चलिए आज के इम्पोर्टेंट सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इसके बाद यहाँ पर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी करेंगे इस टॉपिक के, ताकि ये टॉपिक यहाँ पे कंबाइन हो। इसके अलावा अगर आप ctetscience के कंटेंट या मैथ्स के क्वेश्चंस के लिए परेशान हैं तो प्लेलिस्ट सेक्शन विजिट करिए, सारा कंटेंट, सारे प्रीवियस ईयर आप लोगों को मिल जाएंगे ताकि आपकी एक ओवरऑल तैयारी हो सके। इसके अलावा अगर मैं एनसीएफ, जिसको आप नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क या फिर यहाँ पे राष्ट्र पाठ्यचर्या रूपरेखा के नाम से जानते हो, इसके बारे में अगर हम कुछ ब्रीफ बातें देखें तो ये क्या है, ये आपका एक डॉक्यूमेंट है, एक दस्तावेज है जो कि किसके द्वारा पास किया गया था, जो कि यशपाल कमेटी द्वारा पास किया गया था। और इस डॉक्यूमेंट के अंदर हमें यह बताया गया है कि हमें शिक्षा किस तरीके से बच्चों को देनी है। बच्चों के लिए यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट टाइटल रखा गया, लर्निंग विदाउट बर्डन। ये आपको हर सब्जेक्ट में अप्लाई करना है कि बच्चों का हमें अधिगम करना है, बच्चों को हमें सिखाना है पर बिना बोझ के। तो यहाँ पर एक लाइन बोली जाती है, शिक्षा बिना बोझ के। आप चाहे किसी भी विषय में आप अप्लाई करना चाहें, ये आप लोगों को देखना होगा कि आप बच्चों को जो एजुकेशन दे रहे हो उसमें बच्चा बर्डन फील ना करे। अब आप कहेंगे कि एनसीएफ का साइंस या फिर अदर सब्जेक्ट से क्या लेने देना है, तो एनसीएफ के अंदर हम लोगों को साइंस या फिर बाकी सब्जेक्ट्स के बारे में हम लोगों को स्पेसिफिकली चीज़ें बताई गई हैं कि ये विषय आप इस तरीके से पढ़ाइए, साथ ही साथ जब आप इस विषय को पढ़ा रहे हैं तो आपको इन इन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले तो एनसीएफ का जो मेन मोटो है वो ये है कि हमें बच्चों की लर्निंग को, बच्चों का जो अधिगम हम बच्चों का करा रहे हैं उसे क्या करना है, उसे यहाँ पर आउटसाइड क्लासरूम के साथ हमें जोड़ते चले जाना है। आउटसाइड क्लासरूम मतलब जो हम बच्चे को पढ़ा रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ कक्षा तक सीमित ना रहे। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इस, इसके लिए हमें बच्चे को एक्सपीरियंस देने होंगे, यानी कि बच्चा जो सीखे उसका बच्चे को अनुभव भी हो। बच्चा यहाँ पे किस तरीके से सीखे, लर्निंग बाय डूइंग मेथड से, यानी कि बच्चा करके उस चीज़ को सीखे, ये एनसीएफ बोलता है। और इसके लिए आप साइंस में क्या करा सकते हो, इसके लिए आप साइंस में एक्सपेरिमेंट करा सकते हो। इसके अलावा जो बच्चा नॉलेज गेन करे, जो बच्चे का ज्ञान हो, यहाँ पर आपको क्या करना है, उसको लिंक करते हुए चले जाना है उसकी डे टू डे लाइफ से। तो अगर आपका एनसीएफ का कोई भी क्वेश्चन आता है जिसमें ऐसे वर्ड जो कि अभी मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ, ये वर्ड आपको मिल जाते हैं तो वही ऑप्शन उस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। साथ ही साथ एनसीएफ ने एनसीएफ 2005 के अंदर हमें साइंस एजुकेशन के बारे में बताया कि साइंस जो है, विज्ञान जो है, किसके प्रति सत्य होना चाहिए। ये मैंने कल के यानी कि जो science Pedagogy का डे टू मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था, इसमें ये पॉइंट भी क्लियर किया था कि यहाँ पर एनसीएफ, एक हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किया था उसके अंदर कि जो विज्ञान विषय है ये किस किस के प्रति सत्य होना चाहिए। सबसे पहले ये बालक के प्रति सत्य होना चाहिए, दूसरा ये खुद विषय के प्रति सत्य होना चाहिए, तीसरा ये किसके प्रति सत्य होना चाहिए, जीवन के, और चौथा ये यहाँ पे एनवायरनमेंट के। किसके प्रति सत्य नहीं होना चाहिए, तो आपका आंसर आएगा टीचर के। क्यों? क्योंकि टीचर सेंटर एजुकेशन ही करानी। ये जो कॉन्सेप्ट है ये भी हमें किसके अंदर बताया गया, एनसीएफ 2005 के अंदर बताया गया। आपको क्या क्या चीज़ें याद रखनी है कि हमें शिक्षा ऐसे देनी है जिसमें बच्चा बोझ ना समझे, बर्डन ना समझे, साथ ही साथ बच्चे का जो अधिगम है उसे आउटसाइड द क्लासरूम हमें कनेक्ट करते हुए चलना है। इसके अलावा बच्चा लर्निंग बाय डूइंग यानी कि एक्सपेरिमेंट मेथड से सीखे, प्रयोग विधि से सीखे। इसके अलावा हमें बच्चे को अनुभव देने हैं, बच्चे को एक्सपीरियंस देना है, साथ ही साथ उसके नॉलेज को हमें लिंक करना है डे टू डे लाइफ से। इसके अलावा बच्चे का जो ज्ञान है वो किस तरीके से होना चाहिए, वो तो लिंक होना चाहिए। इसके अलावा जो विषय है यानी कि जो साइंस विषय है वो किसके प्रति सत्य होना चाहिए, सबसे पहले बालक के प्रति, फिर साइंस यानी कि विज्ञान के प्रति, फिर जीवन के प्रति और एनवायरनमेंट के लिए। तो ये पॉइंट हमें बताए गए। इसके अलावा हमें बच्चे को और क्या करना है, ऐसा ऑप्शन जिसमें एनकरेज करने की बात की गई, यानी कि बच्चों को प्रोत्साहित करना है हमें, साथ ही साथ कोलैबोरेशन की बात की गई। अब आप कहेंगे कि ये तो हमें टैग वर्ड से भी ये सब चीज़ें पता चल जाती है, बट एनसीएफ के डॉक्यूमेंट के अंदर ये सारे वर्ड को हाईलाइट करके दिया हुआ है और जिससे आपके प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन बनते हैं। अब कौन से ऐसे ऑप्शन होंगे या कौन से ऐसे वर्ड होंगे जो कि हम लोगों को बिल्कुल भी उन ऑप्शंस की तरफ नहीं जाना, तो ये मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए अलग से मेंशन कर रही हूँ। ऐसा किसी भी ऑप्शन जिसमें ओनली यानी कि केवल शब्द आ गया वो आपका करेक्ट आंसर नहीं होगा, क्योंकि देखिए चीज़ें लिमिट करेगा ये। इसके अलावा किसी ऑप्शन में सेग्रीगेट करने की बात की गई यानी कि पृथक करने की बात की गई, वो ऑप्शन नहीं होगा। आइसोलेट करने की बात की गई यानी कि अलग-अलग करने की बात की गई, वो ऑप्शन नहीं होगा। इसके अलावा डिस्क्रिमिनेट करने की बात की गई, भेदभाव करने की बात की गई, वो ऑप्शन नहीं होगा। इसके साथ साथ यहाँ पर अगर हम बच्चे को हाई रैंक वाले को और लो रैंक वाले को अलग-अलग तरीके से ग्रुपिंग कर दें तो यहाँ पर ये चीज़ नहीं होगी। अगर हाँ हम लोग मिक्स ग्रुप बनाएं तो वो चीज़ सही है। तो ऐसे ऑप्शन की तरफ आपको नहीं जाना और इन सभी चीज़ों को ध्यान में रख के एनसीएफ के, खास करके एनसीएफ 2005 के जो साइंस की पेडागॉजी, इनफैक्ट ये science Pedagogy का सीरीज़ है, बट अभी मैं आपको मैथ्स पेडागॉजी के अंदर भी एनसीएफ के क्वेश्चन यहाँ पे दिखाऊंगी जो कि आपको इसी कॉन्सेप्ट से यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए मैं उम्मीद करूंगी कि ये सारे पॉइंट आप लोगों को यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। अब मैं आपके साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। नॉट इवन हम science Pedagogy के क्वेश्चन इन टर्म्स से करेंगे, अभी मैं मैथ्स पेडागॉजी के भी कुछ क्वेश्चन यहाँ पे मिक्स करके लेके आऊँगी अभी जो सेशन यहाँ पे एंड होगा, ताकि आपको पता चलेगा कि एनसीएफ का कोई क्वेश्चन अगर आपको science Pedagogy या मैथ्स पेडागॉजी में दिख गया तो आपको किस तरीके से यहाँ पे सॉल्व करना है। I hope, मैं उम्मीद करूँगी कि ये सभी सीरीज़ मैं आप लोगों को जो प्रोवाइड कर रही हूँ, चाहे वो कंटेंट की सीरीज़ हो, प्रीवियस ईयर सीरीज़ हो या फिर आपकी पेडागॉजी की सीरीज़ हो, ये आपको पसंद आ रही होगी। इसके अलावा इन सभी क्लासेस के लिंक मैं आप लोगों के साथ Telegram group पे शेयर करती हूँ। Telegram group का लिंक जो है आपको Comment Section में मिल जाएगा, आप वहाँ से मेरे साथ ज्वाइन हो सकते हैं। बाकी ये सभी क्लासेस आप लोगों को प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप उनको देखिए, बिना परेशान हुए अपनी तैयारी कीजिए, आपका सारा कंटेंट यहाँ पे कवर हो जाएगा। अब चलिए हम डायरेक्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करते हैं ताकि ये टॉपिक आपका अच्छे से कंबाइंड हो।
अब हम कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करते हैं जो कि एनसीएफ 2005 पे यहाँ पे बेस्ड हैं। तो देखिए यहाँ पे आपकी स्क्रीन में दो क्वेश्चन यहाँ पे शो हो रहे हैं जो कि दो अलग-अलग सब्जेक्ट के लिए हुए हैं। आप यहाँ पे देखेंगे कि पहला जो क्वेश्चन है वो आपको Science Pedagogy का मिल जाएगा और जो सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाली हूँ वो आपका मैथ्स पेडागॉजी का है।
और जैसा कि मैंने कहा था कि एनसीएफ के क्वेश्चन आपको हर सब्जेक्ट की पेडागॉजी में यहाँ पे देखने को मिलते हैं और क्योंकि हमारा जो मेन सब्जेक्ट है वो मैथ साइंस है तो दोनों क्वेश्चन हम यहाँ पे साथ में डिस्कस करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें क्वेश्चन नंबर 53 जो है इसके में अंदर बोल रखा है which of the following should be the hallmark of science curriculum at upper primary stage as per NCF 2005, यानी कि एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा उच्च प्राथमिक स्तर पर विज्ञान पाठ्यचर्या का विशिष्ट लक्षण होना चाहिए। अब देखिए इनमें से कौन सा विशिष्ट लक्षण होना चाहिए ये हमसे पूछ रखा है। और अगर आप यहाँ पे तीसरे ऑप्शन में देखें तो यहाँ पे स्ट्रिक्ट सेपरेशन की बात की गई है, यानी कि पृथकीकरण की बात की गई है, जो कि एक नेगेटिव सेंस में जाता है, तो ये ऑप्शन आपका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप पहले ऑप्शन को पढ़ते हैं तो पहले ऑप्शन में बोल रखा है कि science should be introduce as a separate discipline like physics, chemistry, biology, यानी कि विज्ञान में भौतिक, रासायनिक और जीव विज्ञान को विभिन्न विषयों की तरह पढ़ाना चाहिए, हमें इंटीग्रेटेड तरीके से पढ़ाना है, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बी ऑप्शन को देखें तो बी ऑप्शन बोल रखा है science content should be regard as dilute version of a secondary stage of science. अब देखिए सिर्फ और सिर्फ डाइल्यूट वर्जन की बात की गई है, यानी कि इसमें भी हम लोगों को चीज़ों को एक साइड रखने की बात की गई है, तो ये भी नहीं होगा। अगर आप यहाँ पर डी ऑप्शन पढ़ेंगे तो यहाँ पे हमें बोल रखा है कि हमें बच्चों को गतिविधियों से, इसके अलावा प्रयोगों से, यानी कि एक्टिविटी एक्सपेरिमेंट से चीज़ें समझानी है, जो कि सबसे बढ़िया तरीका है। यहाँ पर डी ऑप्शन जो है ये करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 30 जो है ये आपका मैथ्स पेडागॉजी का यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, जिसके अंदर यहाँ पे बोल रखा है कि यहाँ पे राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा सांस्कृतिक संसाधन गणित यहाँ पे गणित शिक्षा शास्त्र में सबसे न्यूनतम योग्य योगदान यहाँ पे रखता है, यानी कि इनमें से कौन सा यहाँ पे कल्चरल रिसोर्स जो है वो लीस्ट कंट्रीब्यूट करता है। तो आप अगर सारे ऑप्शन को ऊपर ऊपर से भी एक बार नज़र डालेंगे तो लास्ट ऑप्शन में आपको मेमोराइजेशन यानी कि रट का रटा मारना, यहाँ पे रट कर चीज़ें समझने की बात की गई है, जो कि सबसे नेगेटिव हो जाता है मैथ्स में। इस वजह से इस क्वेश्चन का डी जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। तो देखिए इस तरीके से अगर आप क्वेश्चन को डील करते हैं तो एनसीएफ के क्वेश्चन आप आसानी से यहाँ पे कर पाएंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का यहाँ पे science Pedagogy का पूछा गया है, which of the following is not align with the recommendation of NCF 2005 regarding science education at upper primary stage, यानी कि निम्न में से कौन सा यहाँ पे एनसीएफ 2005 द्वारा विज्ञान शिक्षा के संदर्भ में यहाँ पे इनमें से सबसे कम जो अलाइन करता है वो आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पर नॉट वाला जब भी क्वेश्चन आपको पूछा जाए ऐसे ऑप्शन को आपको ढूंढना है जो कि नेगेटिव सेंस में आपकी बातें बोल रहा हो।
तो अगर मैं इस क्वेश्चन को यहाँ पे रीड करती हूँ तो यहाँ पे हम लोगों को बोल रखा है कि experiment should be avoid, experiment को यहाँ पे अवॉइड करो, एक्सपेरिमेंट को नकार दो। तो देखिए अवॉइड होने की वजह से ये ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा और क्योंकि आपको यहाँ पे नेगेटिव ऑप्शन को ढूंढना है तो यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बच्चों को एंगेज आपको करना है, इसके अलावा आपको स्किल डेवलप करना है साइंस का, ये अच्छा है। इसके अलावा आपको प्रैक्टिकल नॉलेज देना है, ये भी सही है। इस क्वेश्चन का पहला जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 51 है, according to NCF 2005 which of the following is not an objective of science teaching at upper primary level, यानी कि उच्च प्राथमिक स्तर पर यहाँ पे एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्न में से कौन सा इनमें से उद्देश्य नहीं होना चाहिए। तो आपको वही नेगेटिव वाले ऑप्शन को ढूंढना है। तो देखिए अगर आप एक्टिविटी और एक्सपेरिमेंट कराते हैं तो ये तो अच्छा पॉइंट है, तो ये वाला ऑप्शन इस क्वेश्चन का नहीं होगा। इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है कि आपको एक वर्किंग मॉडल जो है, मॉड्यूल जो है एक तरीके से तैयार करना है और उससे क्या होगा, उससे बच्चे को हैंड ऑन एक्सपीरियंस मिलेगा, तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं हो सकता। इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन में बोल रखा है कि learning concept of science through familiar experience, experience से पढ़ाना ये तो बहुत अच्छा है। इस क्वेश्चन का जो फर्स्ट ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करें, ये भी हमें साइंस करिकुलम से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रखा है और ये क्वेश्चन आपको बताना है कि इनमें से कौन सा यहाँ पे साइंस करिकुलम के लिए को जो एम है उसको एड्रेस नहीं करता, मतलब एक्सेप्ट वाला बताना है, इसमें भी नेगेटिव वाला सेंस आपको बताना है। तो ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56 आप लोगों का होमवर्क क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर आप Comment Section में बताइएगा कि इस क्वेश्चन का क्या करेक्ट आंसर है। आई होप आज का ये जो सेशन मैंने आपके साथ डिस्कस किया है ये आपको यहाँ पे पसंद आया होगा।